नमस्कार वर्ष 2021 का बजेट असाधारन परिस्तितियों के बीच पेश किया गया है इसमें इथार्थ का एसास भी और विकास का विश्वास भी है कोरोना ने दुनिया में जो प्रभाव पैदा किया उसने पूरी मानुव जाती को हिला कर रख दिया इन परिस्तितियों के बीच आज का बजेट भारत के आत्मविश्वास को उजागर करने वाला है और साथ ही दुनिया में एक नया आत्मविश्वास भरने वाला है आज के बजेट में आत्मन निर्भरता का विजन भी है और हर नागरिक हर वर्क का समावेश भी है हम इस बजेट में जिन सिध्धांतों को लेकर चले हैं वो हैं ग्रोथ के लिए नए अवसरों नई संभावनाओं का विस्तार करना युवाओं के लिए नए अवसरों का निर्माण करना मानव संभाधन को एक नया आयाम देना इंफास्ट्रक्चर निर्माण के लिए नए ने शेत्रों को विख्षित करना आधुनिक ताकी तरफ आगे बरना नए सुधार लाना साथियों नियमों और प्रक्रियाओं का सरल बना कर आम लोगों के जीवन में इज अब लिविंग को बढ़ाने पर इस बजेट में जोर दिया गया है ये बजेट, इन्डिविजियल्स, इन्वेस्टर्स, इन्डेस्ट्री और साथ ही इन्फास्रेक्टर सेक्टर में बहुत सकारात्मक बढ़लाव लाएगा मैं इसके लिए देश की वित्तमंत्री निर्मलाजी को और उनके साथी मंत्री अनुराग जी और उनकी टीम को बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ साथियों, ऐसे बजेट देखने को कमी मिलते हैं, जिसमें शुरू के एक दो घंटों में ही इतने सकारात्मक रिस्पॉंस आएगा कोरोना के चलते कई एक्सपर्स ये मान कर चल रहे थे, सरकार आम नागरिकों पर बोज बढ़ाएगी लेकिन, फिस्कल सस्टेनेबिलिटी के प्रती, अपने दाईतों को ध्यान में रखते हुए सरकार ने बजेट साइज बढ़ाने पर जोड दिया, हमारी सरकार ने निरंतर प्रयास किया है कि बजेट ट्रांस्परेंट होना चाहिए, मुझे खुशी है कि आज अनेक विद्वानों ने इस बजेट की ट्रांस्परेंसी की सरहाणा की है साथियों, भारत करोना की लड़ाई में रियक्टिव होने के स्थान पर हमेशा ही प्रोयक्टिव रहा है चाहे वो करोना के काल में किये गए रिफॉर्म्स हो या फिर आत्म निर्भर भारत का संकल्प इसी प्रोयक्टिव नेश को बढ़ाते हुए आज के बजेट में भी रियक्टिव का नामों निशान नहीं है साथि हम एक्टिव पर स्टेटेस्कों पर भी अटके नहीं है और हमने इस बजेट में भी प्रोएक्टिव बजेट देखर के देश के सामने प्रोएक्टिव होने का संदेश दिया है। विशेश रुप से जोर दिया गया है। इसी तरह ये बजेट जिस तरह से हेल्थ केर पर केंद्रीत हैं वो भी अभुद्पुर्व हैं। पुर्वोत्तर के हमारे राज्य और उत्तर में ले लदाग जैसे ख्षेत्रों में विकास पर विशेश ध्यान दिया है। ये बजेट भारत के कोस्टन स्टेट्स जैसे तमिलनाडू, केरल, पस्चिब मंगाल एस इनको एक बिजनेस पावर हाउस बनाने की दिशा में एक बड़ा कदम अठ है। नौर्ट इस के राज्य जैसे असम के अन एक्स्प्लोर्ड पोटेंशल को टैप करने में बजेट बहुत बड़ी मदद करेगा। इस बजेट में जिस तरह से रिसर्च और इनोवेशन इकोसिस्टिम पर बल दी गया है। जो प्रावधान किये गए हैं उनसे हमारे युवाओं को ताकत मिलेगी भारत उजवल भविश के लिए बहुत ठोस कदम रखेगा। साथियों, देश के सामान्य मानवी का महिलाओं का जीवन आसान बनाने के लिए उनके स्वास्त, स्वच्चता, पोशन, शुद्ध जल और अवसरों की समानता इस पर इस बजेट में विशेश बल दिया गया है। बजेट में, इन्फा सेक्टर पर खर्च में, अबुद्ध पुर्व बृद्धी के साथ साथ कई व्यवस्तागत सुधार किये गए हैं, जिसका बहुत बड़ा फाइदा देश में ग्रोथ और जॉब क्रियेशन रोजगार के लिए बहुत लाब होगा। देश में एग्रिकल्चर सेक्टर को मजबूती देने के लिए, किसानों की आइप बढ़ाने के लिए इस बजेट में बहुत जोर दिया गया है, कई प्रावधान किये गए हैं, एग्रिकल्चर सेक्टर में किसानों को और आसानी से और ज्यादा रण मिल सकेगा। देश की मंडियों को यानि APMC को और मजबूत करने के लिए, ससक्त करने के लिए, एग्रिकल्चर इंफार्सेक्टर फंड से मदद का प्रावधान किया गया है। यह सब दिन नहीं, यह दिखाते हैं कि इस बजट के दिल में गाव है, हमारे किसान है। MSME सेक्टर को गती देने के लिए, रोजगार के अउसर बढ़ाने के लिए, इस बार MSME सेक्टर का बजट भी पिछले साल की तुलना में दो गुना से जादा कर दिया गया है। साथियों, यह बजट आत्मन दिर्भरता के उस रास्ते को लेकर आगे बढ़ा हैं, जिसमें देश के हर नागरी की प्रकती शामील है। यह बजट इस दशक की शुरुवात की एक मजबूत नीव रखने वाला बजट है। सभी देश वास्यों को आत्मन दिर्भर भारत के इस महत्यकों बजट के लिए मैं बहुत-बहुत सुबकामनाय देता हूं, फिर से एक बार वित्नमंत्री जी और उनकी टीम को बहुत-बहुत अभिनंदन करता हूं, धन्यवात करता हूं। प्रुच्श बढ़िन दो पोई सकता हूं मैं बजब कि लुत वास्यों सुबकामनाय दोता हूं हूं। स्यशिय झाया हूं, गर भारते हूं। स्युटर झाया हूं, बदॉत बट्स्यों मैं पन्यवाूं। झाल झाल